हेलो वियर्ज आशी श्वियास आपका एस्टोजर दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल पे आज हम बात करेंगे आपकी राशी के बारे में क्या रहेगा आगे का समय हेल्थ वाइज मनी वाइज वैल्थ वाइज शनी महाराज मक्कर राशी में आ गये है गुरु महाराज पांच नवेंबर से धनुराशी में आ गये है राउगेतू अधनुराशी में बैठे हुए है शनी महाराज के मक्कर राशी में आने से काफी उथल पाथल मची हुई है हर एक राशी में आपकी राशी का क्या हाल है और कबसे ठीक होगा भविश्य यह मैं आज आपको एक फ्रस्फपय स्थान पर है और गुरु माराज संतान स्थान पर हैं संतान के उग शेर मारेट में बेनेफिट के योग रिलेशेनासिप के लिए बढ़़िया टाइम हैं मैं तुर पीर के लिए तृवरेबल टाइम है लेकिन शनी माराज इतना मैं इंटृ नहीं चैलेंजिस लोन को रीपे नहीं कर पाना शत्रू से लड़ना कौर्ट मैटर में फसना ये सारी चीज़े दिखा रहे हैं ये सभी चीजों में नेगेटिवीटी में कंट्रोल आएगा फरवरी मीड के बाद फरवरी की 20 तारीक के बाद गुरू जब मकर राशी में जाएंगे वो नेगेटिवीटी को कंट्रोल करेंगे सी राशी की सी राशी के लिए अच्छा समय मीड फरवरी के बाद है जो पूरा मार्च एंट तक रहेगा ये समय के दौरान अच्छे कासे इंकम इंक्रीज पोजिशन इंक्रीज के योग जॉब में स्टेबिटी बिजनस में स्ट अगर किसी को कोई शिकायत हो तो वो भी लिख सकते है मैं कोशिश करूंगा कि मैक्सिमम आपका मांग दशन कर सको एस्टोजी के रिगारिंग मेरा अगर परसनल कंसल्टिंग चाहिए तो नीचे नंबर फ्लेश हो रहा है वो भी आप यहां मुझे कॉल कर सकते हैं मेरा परस अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो मेरा काम अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब करें बैल एकन को प्रेस करें और कुछ भी अगर बात करनी हो कमेंट करना हो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं थैंक यू थैंक यू वेरी मच फ्रैंड्स